ये वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कैसे आपको golden keywords दुनने हैं आपके product के लिए So golden keywords क्या होते है golden keywords मतलब वो keywords जिस पे आप बहुत सारा अच्छा सेल लेके आ सकते हो बिना कोई you know keyword experiment करने के बाद golden keywords मतलब जो भी आपके profitable keywords होते हैं उसका long tail version आप धुन्ड के उस पे बेड़ कर सकते हो So आपको golden keywords मिलेंगे कहा से सबसे पहले आपको golden keywords मिलेंगे आपके campaign में जाएए और चेक कीजे अगर आप golden keywords को बजाते हैं हम लोग campaign में जाएए और campaign में आपको चेक करना है जो भी आपकी keywords है तरगेटिंग कॉलम में जो भी आपकी keywords है उसके अंदर orders अगर आपके पास 4 और more है चार या 4 और more उसको हम कहते है golden keywords राइट वह keywords पर आपको चार या उससे जदा orders आ रहे है उसको हम कहेंगे golden keywords और उसके ऊपर हम लोग bid करेंगे बट long tail keywords में ठीके so let's say आपने seller central पर गए आपने वह keywords धूण लिये ठीके मैं आपको बदा आपको कैसे तूणना है एक मिंटर किये so guys basically देखो आपको आना है आपके Amazon advertising में campaigns में और उसके बाद कोई भी आप एक product का campaign उठा लीजिए जो भी आपका SKU है आप उसपर click किजे okay और उसके बाद मैं आपको बदा तो exactly आपको golden keywords उनने का पर okay अभी आपको यहाँ पर click करना है आपके ad group में okay ad group में click किजे उसके बाद आपको बहुत सारे targeting मिलेंगे जिसको आपको copy paste करना है ठीके so आपको जब आप जाओगे इदर you know campaign manager में उसके बाद आपको जाना है targeting में और जो भी keywords पर आपको sale आईए आप करो इदर filter ठीके आप जाईए इदर orders पे और इदर आईए greater than 4 greater than 4 okay apply कर दीजे अब सारे keywords जो 4 या उसके उपर orders है वो सारे आपको appear हो जाएंगे आप इसको export दबाईए और इसको download कर दीजे उसके बाद आपको वो open करना है ठीके यह सारे keywords बहुत ही profitable keywords है राइट because यह keywords पर मुझे 5 या उससे जदा order आये हुए अब मैं क्या करूंगा अब मैं यह keywords इसको कहते हैं golden keywords मैं यह keywords को भी use करूंगा और बड़े-बड़े keywords लाने के लिए free में अब let's start with this तो अभी golden keywords campaign create करने के लिए मुझे सबसे पहले चाहिए होंगे keywords जो 4 या उससे जादा हो अब उसके लिए मेरे पाद 2 free tools है okay guys 2 free tools में आएगा e-grow और scientific seller first go to scientific seller इसको हम click करेंगे यह completely free tool है guys so don't worry about anything okay अब मैं आपको बता हूंगा इसको use कैसे करना है आपको ठीक है आपको जाना है market place पे और इसको डालना है India okay भारत महान राइट और अभी आप जाएंगी यह keyword जो हमने निकाले थे एक keyword को copy कीजिए और इसको paste कीजिए फिर एक को copy कीजिए सब साथ में में टालिएगा only 4 to 5 okay मैं खाली 5 select करूंग अभी के लिए okay 1 2 3 4 & 5 copy this और इसको इसको पेस्ट कर दो control V करके अब दबाईए start my keyword यह आपको पूछेगा यह never mind कर देना और इसके बाद आपको 10 minutes में यह सारे keywords उनने लग जाएगा start my keyword research दबाना है अब देखिये 2 minutes के अंदर वह सारे keywords उननने लग जाएगा which is very very important guys देखिये आप Amazon buyer keywords यह सारे buyer keywords literally buyer जाके एक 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 टाइप कर रहे है Amazon पर जाके यह आपको 5 minutes में सारा list absolutely free मिल जाएगा free Amazon keyword tool right scientificseller.com यह आपको मैं link देदूँगा so don't worry about that okay अब देखिये कितने keywords होगे 97 guys 105 just imagine guys 105 right 133 आपने कभी keyword देखा भी नहीं होगा contigo water bottle glass water bottle motivational water bottle right फिर मतला आपको इसमें मैं आपको और एक बताऊंगा इसके बाद आपको करना क्या है आपको सारे keywords आपने बिडने करने आपको बताऊंगा कौन से keyword आपको actually bid करने है और कौन से आपको avoid करने because अगर आप सब बिड करोगे और वो relevant नहीं होगा you will waste a lot of money आपके बहुत सारे पैसे चले जाएंगे okay okay guys जैसे आप देख सकते हो अभी almost 635 keywords हमको मिल चुके अब मैं क्या करूँगा अब यहां तो मैं download कर सकता हूँ यह तो नहीं कर सकता तो यह लोग मुझे download तो करने देंगे नहीं तो मैं इसको सारो को copy करूँगा okay यह थोड़ा सा long process है guys long तो नहीं है मतलब मुझे सिर्फ इतने keywords ही लोग जाने देंगे बाकी वो बोलेंगे create my account तो अब account create करोगे तो आपको मिल जाएगा नहीं करोगे तो आप इतने keywords से भी कान देला सकते हो so अभी के लिए मैं इसको copy करूँगा और फिर मैं Excel sheet खुल दूँगा और मैं इसको paste कर दूँगा यहां पर control V domain में हो जाएगा यह paste अब देख सकते हो अब इतने सारे keywords आगे मैं अल्मूस्ट 35 keywords, okay बाकी अगर आप account बना दोगे free account तो आपका आप कितने भी keywords डानओर कर सकते हो okay तो मैं इसको copy करूँगा और नए sheet में आल दूँगा इसको नाम लग दूँगा keywords अब देखिए मुझे मुझे सबसे important चीज क्या है मुझे यह चेक करना कि जितने भी keywords है इस सब relevant होने होने ची मेरे products अगर मेरा water bottle है steel water bottle है तो मुझे यह चेक करना कि सारे keywords relevant जो keyword है उस पर बिढ करूँगा वर ना नहीं करूँगा तो जैसे glass water bottle है अब देखिए क्या करना है आपको इधर जाहिए अब जाहिए sort and filter अब यहां से सारे keywords देखिए जो irrelevant है इसे champagne sippers irrelevant है मेरे लिए glass irrelevant है motivational मेरा bottle नहीं है तो वो भी irrelevant हो गया set of 2 set of 4 भी नहीं है okay sipper cups भी नहीं है sipper cups नहीं है sipper adults हो सकते है solar sipper नहीं है तो फिर 24 pack नहीं है for kids नहीं है okay opener नहीं है toddler kids के लिए नहीं है मेरे bottle cozy यह भी नहीं है अब मैं क्या करूंगा इन सब को select कर लिया यह सा relevant नहीं है मैं क्लिक करूंगा shift ctrl down arrow यह आपने क्लिक कर दिया सब सिलेक्ट हो जाएगा right click कीजए delete row बूम सब निकल गया all filters कर दिये अब देखिए आपको सिर्फ यह keywords पर बिट करना है यह होगे 20 keywords यह आपने लायते एक keywords के तुरू देखिए यह यह हमने यूज के अदा सिर्फ यह keyword first keyword water bottle अभी अगर आप यह सब चीजों के रिपीट करो water bottle, steel sipper, steel bottle, water bottle imagine करो imagine guys आपके कितने सारे keywords हो जाएगे guys so इस तरह से आप profitable keywords जून सकते हो absolutely free of cost अब मैं आपको एक और तरीका दिखाऊंगा जिससे आपको free में बहुत सारे keywords मिलेंगे okay let's start dot com पे जाओगे और आप इसका free account मना दोगे तो आपको यह tool free में मिल जाएगा तो आपको जाना है tools पे और जाना है reverse asin search reverse asin search उसके बाद जो भी आपकी top competitors है Amazon पे आप उस पे reverse search करोगे और check करोगे कौन से keywords के लिए वो लोग rank कर रहे और फिर आप वो keywords पे बिड़ करोगे for example अगर आप बोटल बेच रहाँ steel bottle okay steel bottle आप इसको enter करोगे Amazon okay और उसके बाद आप आपके top competitors पकड़ोगे top 5 people पकड़े Amazon पे तो अब देखिए एक एक करके हम करेंगे अब यह Milton है right अब Milton Kuber, Pigeon right तो आप सब branded लोग मत पकड़िए unbranded लोग को पकड़िए branded लोगों में बहुत सारे brand searches होते है जैसे हम Kuber को पकड़ेंगे ठीक है एक बार Kuber और यह भी branded है दोनो तो Kuber पे हम जाएंगे फिर हम करेंगे निरलोन यह सारे generic products है हम इसको easily beat कर सकते है मैं इसको भी click करूँगा Kuber को मैं click करूँगा फिर उसके बाद मैं click करूँगा निरलोन को भी फिर उसके बाद मैं मैं इसको भी click करूँगा ठीक है तो यह Kuber का listing है जो लोड हो चुका है इसका यहाँ पर मैं ASIN copy करूँगा यहाँ पर B0 यह copy करूँगा और मैं जाओंगा reverse पर इसके पेस्ट कीजए और दबाईए go अब देखिए आप कितने profitable keywords मिलेंगे यह क्या करेगा tool यह ASIN को reverse search करेगा और जो भी keywords पर रैंक कर रहे है यह आपको एक list देगा वह सारे keywords के साथ okay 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 guys देखिए यह almost हमको दे चुके है काफी सारे keywords guys यह काफी सारे keywords इन्हों देए हुए और इसको अगर हम करेंगे 100 okay सारे keywords आ जाएंगे आपको सिब डाउनलोड करना है okay excel sheet download okay guys so now what we are going to do is click over here okay export and we are going to get an excel sheet okay here is the excel sheet guys now you see guys like इतने सारे keywords आचुके हमको जिस पे हमारा competitor rank कर रहे है 500 keywords right 500 keywords आप तो यूज करोगे नहीं आपको करना क्या है filter करना है वही छीज आपको कर नहीं है filter करना है और जो भी irrelevant keywords है उसको निकाल देना है जैसे example अगर मेरे product copper नहीं है तो मैं यहाँ पे सर्च कर दूंगा copper और जितना भी copper का आ रहा है product इसको एक साथ में कैसे करूँगा इसको इदर क्लिक करूँगा shift control down arrow और और राइट क्लिक करूँगा और delete row बूम सब निकल गया अब में इदर आऊँगा और करूँगा clear filter अब देखिए मेरे 500 से almost हो गए है 464 ऐसे करके आप narrow down करोगे और let's say अगर आपने narrow down के और आपके पास almost let's say 30 keywords आगे तो आप वो 30 keywords को campaign manager में जाओगे और उस पे broad phrase exact यह 3 campaign चलाओगे और आप इसकी bid रख सकते हो 5 rupees as a starting bid and इससे आपको बहुत सारे sales आ सकते है very very quick okay guys I hope आपको यह वीडियो बहुत पसंद आया होगा अगर आपको पसंद आया तो like, share and subscribe तीनो कीजिये और every thursday मैं live आता हूँ around 5 o'clock so if you are interested you can join me in the live और कुछ भी questions and answers पोच सकते हो अगर आपको PPC in-depth सीखना है पाच दिन का मेरा workshop है PPC Wealth Triangle, links निचे दिये गए है if you are interested you can join the workshop और यह चीज़ में और भी detail में सिखाता हूँ और काफी जाता results आयो हे लोगों को if you are interested you can join in otherwise that is no problem okay guys so keep selling and keep crushing I'll see you in the next video bye-bye